आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं flu ke lakshan के बारे में। Flu एक बहुत ही ज़्यादा कॉमन वायरल इन्फेक्शन होता है जिसके बारे में मैक्सिमम लोगों को थोड़ा बहुत आइडिया होता ही है। तो एक बहुत ही ज़्यादा कॉमन वायरल इन्फेक्शन है जो कि यूजली तो सेल्फ लिमिटिंग होता है, लेकिन जो हाई रिस्क ग्रुप होता है उसमें थोड़ा सा ये सीवियर हो सकता है, थोड़ा सा ये सीरियस हो सकता है। तो जो flu होता है यूजली ये रेस्पिरेटरी सिस्टम पे अटैक करता है, मतलब कि जो हमारे लंग्स हैं, थ्रोट, नोज़, इन सबको इन्वॉल्व करता है। और जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि ये सेल्फ लिमिटिंग होता है, लेकिन जो हाई रिस्क ग्रुप है, हाँ हाई रिस्क ग्रुप कौन सा होता है? बहुत छोटे बच्चे या बहुत बुजुर्ग लोग या प्रेग्नेंट फीमेल्स या फिर वो लोग जिनकी इम्यून सिस्टम थोड़े वीक है, इन लोगों में ये थोड़ा सीरियस हो सकता है। तो आज के अपनी इस वीडियो में हम इसी के बारे में डिस्कस करेंगे कि flu के जो लक्षण होते हैं वो क्या होते हैं, हम कैसे समझ सकते हैं कि ये flu अटैक है, और इसी के बारे में हम डिस्कस करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने के पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जल्दी कर लें ताकि आपका कोई भी अपडेट मिस ना हो। तो जैसा कि मैंने बताया कि वैसे ये अपने आप ही रिजॉल्व हो जाता है कुछ समय समय में, अगर flu का जो वायरल इन्फेक्शन अगर किसी को होता है ये। लेकिन कुछ लोग होते हैं जहाँ पे थोड़ा ध्यान देना ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। यूजली जो बच्चे होते हैं छः साल से कम, छः महीने से कम के जो बच्चे होते हैं, सिक्सटी फाइव ईयर से ज़्यादा के जो बुज़ुर्ग होते हैं, या फिर जिनको जिनका इम्यून सिस्टम वीक होता है, या फिर जो लोग कोमॉर्बिड कंडीशन से सफ़र कर रहे हैं, ऐसे लोगों में थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत ज़्यादा हो जाती है। यहाँ पे थोड़ा सा कंडीशन ज़्यादा ये सीरियस हो सकता है। तो अब डिस्कस करते हैं इसके जो लक्षण होते हैं वो क्या-क्या होते हैं। तो इसके जो कॉमन लक्षण हैं, बुखार है, उसके अलावा जो सर्दी खांसी होती है, स्टफ़ी नोज़ हो सकता है, रनी नो रनिंग बहती नाक हो सकती है, नाक बंद होना हो सकती है, सांस लेने में दिक्कत हो सकती है। उसके अलावा ठंड लग के बुखार आना, थोड़ा जो बॉडी एक है, मांसपेशियों में दर्द बना रह सकता है, बहुत ज़्यादा कमज़ोरी और थकान महसूस हो सकती है, ड्राई एंड परसिस्टेंट जो कफ होता है वैसा हो सकता है। उसके अलावा साथ ही साथ सोर थ्रोट हो सकता है, गले में खराश रह सकती है, आई और ईयर इन्फेक्शन भी कई बार इसके साथ हो जाता है। उसके अलावा छोटे बच्चों में डायरिया और वॉमिटिंग की कंडीशन भी हो सकती है। तो ये हमने डिस्कस किया जो इसके कॉमन लक्षण है, flu के जो कॉमन सिम्टम्स होते हैं उसके बारे में। तो हमें कब डॉक्टर को दिखाना ज़रूरी हो जाता है, जैसा कि मैंने पहले ही बताया था कि एक सेल्फ लिमिटिंग कंडीशन है, लोग यूजली घर पे रह के ही इसका ट्रीटमेंट कर लेते हैं और ठीक हो जाते हैं। लेकिन कई बार क्या होता है कि जो कंडीशन है वो थोड़ा सीरियस होने लगती है, उसकी वर्सनिंग होने लगती है, तो उस टाइम पे हमें डॉक्टर को दिखाना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। तो flu के केस में भी हमें डॉक्टर को कंसल्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है अगर ये थोड़ा सा प्रोग्रेस करता है सीवियरिटी की तरफ। तो मान लीजिए कि छोटे बच्चों में कुछ लक्षण होते हैं जिसके होने पे हमें तुरंत मेडिकल हेल्प लेनी चाहिए, वो कौन-कौन से लक्षण हैं उसके बारे में डिस्कस करते हैं। अगर छोटे बच्चे हैं, उनको सांस लेने में दिक्कत हो रही है और उनको डिहाइड्रेशन हो गया है, साथ ही साथ वो चेस्ट पेन जैसा उनको महसूस हो रहा है, उसके अलावा लिप्स मान लीजिए नीले पड़ रहे हैं, इस तरह की कंडीशन हो रही है। उसके अलावा अगर बच्चे बहुत ज़्यादा बॉडी, बहुत ज़्यादा शरीर में दर्द की कंप्लेन कर रहे हैं, साथ ही साथ वॉमिटिंग हो रही है, डायरिया हो रहा है, जैसे कि मैंने बताया था कि डिहाइड्रेशन की कंडीशन हो गई, तो ऐसी कंडीशन है, वॉमिटिंग है, डायरिया है, तो डिहाइड्रेशन की भी कंडीशन हो जाती है। उसके अलावा कई बार बच्चों में, छोटे बच्चों में सीजर्स की भी प्रॉब्लम हो जाती है, तो ऐसी कोई भी कंडीशन होती है, उसकी सिवियरिटी बढ़ती है, तो तुरंत डॉक्टर को कंसल्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके अलावा अडल्ट्स में भी अगर जो कॉमन Symptoms हैं उनकी वर्सनिंग होने लगती है, मान लीजिए सांस लेने में बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हो रही है, बॉडी एक कंटिन्यूसली बना है, फीवर नहीं जा रहा है, वीकनेस बहुत ज़्यादा महसूस हो रही है, सीजर्स की कंप्लेन हो रही है, ऐसी कंडीशन में अगर अडल्ट्स में भी Symptoms की वर्सनिंग हो रही है तो तुरंत मेडिकल हेल्प लेनी चाहिए। एक्चुअली जो flu है ये बहुत ही ज़्यादा कॉमन वायरल इन्फेक्शन तो है, लेकिन ये बड़ी सारी प्रॉब्लम को कई बार फ्लेयर अप कर सकता है। निमोनिया की कंडीशन हो सकती है, ब्रोंकाइटिस की हो सकती है, अगर किसी को एज़मा है तो उसका फ्लेयर अप हो सकता है। कई बार ईयर इन्फेक्शन, आई इन्फेक्शन भी इसकी वजह से हो जा हो जाते हैं। रेस्पिरेटरी जो अक्यूट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम होता है उसकी कंप्लेन हो सकती है। हार्ट प्रॉब्लम भी कई बार इसकी वजह से प्रोवोक या फ्लेयर अप हो सकते हैं। तो flu की कंडीशन को भी हमें इतना ज़्यादा लाइटली में नहीं लेना चाहिए। अगर इसकी कंडीशन, जो इसके Symptoms हैं बेसिकली अगर प्रोग्रेस करते हैं, सिवियरिटी बढ़ती है, तो हमें तुरंत मेडिकल हेल्प लेनी चाहिए। तो इससे बचने के जो मेन जो बहुत ही बेसिक तरीके होते हैं उनको हमें हमेशा फॉलो करना चाहिए। अगर हम छींक रहे हैं या फिर खांसी आ रही है तो हमेशा कवर करके रखें। भीड़ में जा रहे हैं, कहीं भी जा रहे हैं तो ऑलवेज वियर your mask. उसके अलावा कहीं से आ रहे हैं या फिर हाथ लगा है ऐसी जगह पे तो हमें हैंड वॉश करना, हैंड वॉशिंग बहुत ही बड़ा सॉल्यूशन होता है किसी भी इन्फेक्शन को, इस तरीके के इन्फेक्शन को रोकने के लिए। तो सैनिटाइज़र का यूज़ करना, हैंड वॉशिंग, साबुन और पानी से हाथ को धोना चाहिए, बार बार अपनी आँख को, नाक को, मुंह को टच नहीं करना चाहिए। ये सारे बेसिक प्रिकॉशनरी मेजर्स हैं जिससे हम बहुत सारे वायरल इन्फेक्शन से बच सकते हैं। बहुत सारे ऐसे इन्फेक्शंस होते हैं जिससे कि हम बच सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में हमने डिस्कस किया flu से रिलेटेड जो लक्षण होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं और किन कंडीशन में हमें मेडिकल हेल्प भी लेनी चाहिए। तो उम्मीद करती हूँ कि आज के इस वीडियो से आपको काफ़ी मदद मिलेगी। उसके अलावा भी अगर आप कुछ जानना चाहते हैं या फिर किसी तरीके का कोई सुझाव देना चाहते हैं तो हमारे कमेंट बॉक्स में जाके हमें ज़रूर बताएं। धन्यवाद।